को मिली है। अनुज, सबसे पहले तो प्राइस व्यू ही लेना चाहेंगे। यहाँ से अब इन्फ्लेशन का डेटा आना है यूएस का, फेड मीटिंग के आ, की भी इंतजार लोगों को है, उसके पहले बाद नियर टर्म में क्या रेंजेस हैं?
मनीषा जी गुड मॉर्निंग। देखिए, जिस तरीके से हमने कल एक रिवर्सल क्रूड में आता हुआ देखा है, ऑलमोस्ट अट्ठावन सौ के आसपास से क्रूड के प्राइस रिकवर हुए हैं और डॉलर टर्म्स में करीबन सेवेंटी फाइव के लेवल से हमने एक बाउंस बैक आता हुआ देखा है। तो कहीं ना कहीं एक शॉर्ट कवरिंग हमने क्रूड में आते हुए देखी है। साथ में देखें तो यूएस की कुछ पाइपलाइंस हैं जो शट होती हुई दिखाई दी हैं मेंटेनेंस के चलते, तो उसकी वजह से हमने एक सप्लाई क्रंच की वजह से भावों में तेजी आते हुए देखी है। हमें लगता है कि क्रूड के प्राइसेस अभी अगर हम देखें तो मोमेंटम एक अपसाइड मोमेंटम में है। साथ में देखें तो कहीं ना कहीं जिस तरीके से आगे फेड की मीटिंग है दो दिन, तो यहाँ पर भी थोड़ा मार्केट अनसर्टेन रहेगा, मगर हमें लगता है कि लोअर लेवल पर एक अपसाइड मोमेंटम यहाँ पर देखने को मिल सकता है। तो रिकवरी हमें लगता है कि एक कमोडिटी मार्केट में आने वाले एक या दो दिन में कंटिन्यू रहेगी। वहीं अगर हम देखें तो क्रूड के प्राइसेस भी हमें लगते हैं कि ऊपर में एक बार अगेन एट्टी डॉलर से लेकर एट्टी वन डॉलर तक के लेवल दिखा सकता है और करीबन ऊपर में अगर हम एमसीएक्स की बात करें तो करीबन छह या तीन सौ से लेकर छह या चार सौ तक के लेवल क्रूड में देखने को मिल सकते हैं।
हम्म। आप अनुज, अगर सोने और चांदी में से चूज करना हो तो एज ऑफ now ज्यादातर लोगों का ध्यान चांदी में ही है और काफी सारी जो अंतर्राष्ट्रीय रिपोर्ट्स हैं वो 16 डॉलर की भी नीचे में बात कर रहे हैं और 36 डॉलर के ऊपर में चांदी के बारे में बात की जा रही है अगले साल के लिए। आपका क्या ध्यान है?
देखिए मनीषा जी, मुझे लगता है कि बुलियन साइड में जाएं तो हमने जो रिकवरी पिछले एक महीने में आती हुई देखी है और जिस तरीके से यूएस के डेटा और डॉलर इंडेक्स में गिरावट रही है, तो यहाँ पर बिल्कुल जो एक सिनेरियो था वो चेंज होता हुआ दिखाई दिया है। क्रूड के प्राइस देखें तो ऑलमोस्ट 1800 डॉलर के आसपास, गोल्ड के प्राइस 1800 डॉलर के आसपास ट्रेड कर रहे हैं। वहीं अगर सिल्वर को देखें तो सिल्वर के प्राइस भी ऑलमोस्ट 23 डॉलर के आसपास मूव करते हुए दिख रहे हैं। और जिस तरीके से एक इंडस्ट्रियल डिमांड का आउटलुक यहाँ पे देखने को मिला है, क्योंकि अगर हम देखें तो चांदी की डिमांड जो है वो अगले साल बढ़ सकती है ऐसा माना जा रहा है, तो उससे काफी हद तक हमें लगता है कि चांदी आगे आने वाले साल में आउट परफॉर्म कर सकती है। हमारा मानना है कि जल्दी ही आपको चांदी के प्राइस 25 डॉलर से लेकर 26 डॉलर तक के बीच आते हुए दिखाई देंगे। एमसीएक्स में हमने काफी अच्छी रिकवरी यहाँ पर आते हुए देखी, अड़सठ हजार के आसपास चांदी के प्राइस अब आते हुए दिखाई दिए हैं। तो कहीं ना कहीं हमारा व्यू है कि आने वाला जो साल रहेगा वो इंडस्ट्रियल मेटल के लिए काफी ऑप्टिमिस्टिक रहेगा। जिस तरीके से इंडस्ट्रियल मेटल में डिमांड बढ़ी है तो चांदी के अंदर भी हमें लगता है कि एक अच्छा खासा सपोर्ट आता हुआ दिखाई देगा। हालांकि फेडरल बैंक का जो डिसीजन है इंटरेस्ट रेट को लेके वो जरूर नजर में रहेगा, मगर उसके बावजूद भी हमें लगता है कि आने वाले समय में जिस तरीके से डेटा हमने इकोनॉमी के देखे हैं, चाहे वो यूरो जोन से हो, चाहे वो जीबी पाउंड से हो, चाहे आपके यूएस से हो, सभी से एक अच्छे डेटा आते हुए दिखाई दिए, तो इंडस्ट्रियल डिमांड मेटल्स की बढ़ सकती है। तो उसमें चांदी मुझे लगता है कि आने वाले साल में आउट परफॉर्म करेगा और हो सकता है कि जो अभी इसने हाई बनाया था लेटेस्ट उनतीस डॉलर का, वो भी यहाँ पर ब्रेक करता हुआ दिखाई दे। और अगर उनतीस डॉलर चांदी ब्रेक करता है तो फिर आपको बत्तीस से लेकर पैंतीस डॉलर तक के लेवल चांदी में देखने को मिल सकते हैं।
ऑल राइट, यानी कि चार्ट्स पे।